हेलो स्टूडेंट्स, आज हम बात करेंगे picture model to solve difficult problems. कोई भी डिफ़िकल्ट word problems को आप picture model के हेल्प से कैसे सॉल्व कर सकते हैं, उसे इजी कैसे बना सकते हैं। तो चलिए देखते हैं। यहाँ पर हमारे पास एक क्वेश्चन है। My father had some money, he gave rupees five thousand to my mother. मेरे फादर के पास कुछ पैसे थे, उन्होंने फाइव थाउजेंड रुपीज़ माई मदर को दे दिए। उसके बाद he distributed the rest equally to me and my two brothers. उन्होंने क्या किया, जितने भी पैसे थे उसमें से फाइव थाउजेंड तो मदर को दे दिए और जो बाकी के पैसे थे वो मेरे और मेरे टू ब्रदर्स के बीच में इक्वली डिस्ट्रीब्यूट कर दिए, मीन्स तीन लोगों में डिस्ट्रीब्यूट कर दिए उन्होंने। Each one of us got rupees two hundred fifty. कितने रुपए डिस्ट्रीब्यूट किए? टू हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ हम तीनों को दे दिए। How much money did my father have? आपको बताना है कि मेरे फादर के पास कितने पैसे थे। अब देखिए, ऐसे क्वेश्चंस को जनरली रिकॉग्नाइज करना मुश्किल हो जाता है थोड़ा सा। आप इसको कैसे करोगे देखिए, सबसे पहले हम इसका एक picture model बनाएंगे। Now what is this picture model, देखते हैं। देखिए, जैसे सबसे पहले आपने क्या करना है, यहाँ पर एक रेक्टेंगुलर बॉक्स बनाएंगे। हम ये मान लेते हैं कि ये जो रेक्टेंगुलर बॉक्स है वो पैसे हैं जो मेरे फादर के पास थे। Suppose this is the box, ये देखिए ऐसे इस रेक्टेंगुलर बॉक्स के अंदर टोटल मनी है जो फादर की है। अब इसके बाद देखिए फाइव थाउजेंड रुपीज़ उन्होंने मदर को दे दिए, तो इसमें से हम फाइव थाउजेंड रुपीज़ अलग कर लेते हैं। इतना हमने अलग से एक पार्टीशन कर दिया। दैट मीन्स ये जो है ये मनी है जो मदर को मिली है। यहाँ पर हम लिख देते हैं फाइव थाउजेंड और ये मदर को मिल गई। पूरे रेक्टेंगुलर बॉक्स के अंदर जो मनी है वो फादर की है, उसमें से फाइव थाउजेंड मदर को दे दी। अब बाकी का जो पार्ट बचा, जो ये वाला पार्ट है, इसके फादर ने थ्री पार्ट्स करने हैं। उन्होंने दो ब्रदर्स को देने हैं और एक मुझे देने हैं। तो दैट मीन्स इसके हम थ्री पार्ट्स कर देंगे, ऐसे थ्री पार्टीशंस कर दिए और हर एक को कितने रुपए मिलने हैं? Two hundred fifty rupees. Means two hundred fifty rupees first box में आ जाएगा, then again two hundred fifty in the second and then two hundred fifty in the third box. तीनों में टू हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ आ गए। तो अब देखिए इससे हम कितनी इजीली बता सकते हैं कि फादर के पास कितने रुपए थे। तो अब हम कैसे फाइंड आउट करेंगे फादर के पास कितने रुपए थे? इसको ऐड कर देंगे तो कितना आ जाएगा? देखिए five thousand plus two hundred fifty plus two hundred fifty and again फिर से इसको हम ऐड करेंगे तो देखिए हमारा आंसर आ जाएगा प्लस टू हंड्रेड फिफ्टी। तो कितना आंसर आ जाएगा? Five thousand seven hundred fifty rupees. तो इसका मतलब फादर के पास कितने रुपए थे? Five thousand seven hundred fifty. तो हमने ये पता कर लिया कि जो पूरा रेक्टेंगुलर बॉक्स है इसका टोटल, तो ये सभी अमाउंट्स का टोटल जो है वो रेक्टेंगुलर बॉक्स का अमाउंट आ जाएगी और वो फादर की अमाउंट थी। तो इस तरह से पिक्चर के फॉर्म में हम word problems को इजीली सॉल्व कर सकते हैं। ये बहुत ही एक अच्छा मेथड है किसी भी तरीके के क्वेश्चन को सॉल्व करने। चलिए एक और क्वेश्चन देखते हैं। ये देखिए यहाँ पर हमारे पास क्वेश्चन है, Harish took a box of sweets to school on his birthday. Harish ने एक बॉक्स ऑफ स्वीट्स लिए और स्कूल लेके गया अपने बर्थडे पे। He gave fifty five sweets to his younger brother. अब उसने किसको कितनी दिए ये देखते हैं। फिफ्टी फाइव स्वीट्स उसने यंगर ब्रदर को दिए। He then gave ten sweets each to seven of his friends. Fifty five तो उसने अपने यंगर ब्रदर को दे दिए और जो बाकी के स्वीट्स थे उसमें से सेवन जो उसके फ्रेंड्स थे उनको उसने टेन स्वीट्स ईच दिए, मतलब हर एक फ्रेंड को टेन टेन स्वीट्स दिए। इसके बाद he had twenty five sweets left. अब उसके पास ट्वेंटी फाइव स्वीट्स लेफ्ट भी हैं, बच भी गए। हमें बताना है how many sweets were there in the box, box में कितने स्वीट्स थे। चलिए देखते हैं। पहले हम एक बॉक्स बना लेते हैं स्वीट्स का। ये देखिए ये एक बॉक्स है और इसके अंदर स्वीट्स हैं लाइक this.
ऐसे देखिए, ये जॉइंट हो गया। ये एक बॉक्स है, इसमें स्वीट्स हैं। 55 स्वीट्स उसने यंगर ब्रदर को दिए, तो यंगर ब्रदर के स्वीट्स पहले अलग कर लेते हैं। मान लेते हैं इतने स्वीट्स जो हैं ये 55 हैं जो उसने ब्रदर को दिए। This is for brother. अब ही है 25 स्वीट्स, 25 स्वीट्स लेफ्ट भी हैं, तो इसका मतलब मान लेते हैं इतने स्वीट्स जो हैं ये 25 स्वीट्स ऐसे हैं जो बच गए, ये इसने किसी को नहीं दिए। 55 तो ब्रदर को दे दिए, 25 उसने किसी को नहीं दिए, ये बच गए। अब हमने क्या करना है, जो बीच का पार्ट है, अब बीच में क्या आएगा, सेवन फ्रेंड्स को जो उसने स्वीट्स दिए हैं, सेवन फ्रेंड्स को कितने दिए, हर एक को टेन टेन, तो मीन्स यहाँ पर आप सेवन फ्रेंड्स का शेयर बनाना हमने। देखिए one two three four five, एक और कर लेते हैं सिक्स, एंड एक इधर लाइन डाल देते हैं सेवन। देखिए यहाँ से यहाँ तक ये तो फिफ्टी फाइव स्वीट्स ब्रदर के हैं और ये यहाँ तक सेवन फ्रेंड्स के हैं इतना, और ये ट्वेंटी फाइव लेफ्ट है। अब देखिए इनके अंदर कितने स्वीट्स हैं सब में, टेन स्वीट्स है, टेन इन ईच। तो हम इसको ग्रीन से लिख लेते हैं, टेन इधर है, ten ten, then again ten, ten, ten sweets, ten and one more ten. Now how many sweets were there in the box. अब बॉक्स में स्वीट्स बताने हैं, तो देखिए कैसे फाइंड आउट करेंगे हम। हमें ये पता चल गया कि जो फ्रेंड्स को कितने दिए हैं वो सेवन टाइम्स टेन है, ये जो है ये फ्रेंड्स वाले हैं, ये कितने हैं, सेवेंटी हो गए। लेफ्ट कितने थे, जो लेफ्ट हैंड साइड बचे थे वो थे ट्वेंटी फाइव, और राइट साइड कितने हैं, फिफ्टी फाइव। तो हमारा आंसर कैसे आएगा, हम अपने आंसर के बहुत क्लोज आ चुके हैं। देखिए ट्वेंटी फाइव प्लस बीच का पार्ट वो ऐड हो जाएगा सेवेंटी प्लस जो ब्रदर को दिया है फिफ्टी फाइव वो आ जाएगा। अब देखिए हम इसे ऐड करेंगे तो हमारा आंसर कितना आएगा, फाइव वंस प्लेस को पहले ऐड कर लेते हैं, देन फाइव फाइव टेन का zero carry one, seven and two nine and one ten, five fifteen, तो वन हंड्रेड फिफ्टी स्वीट्स। हमारे पास कितने स्वीट्स आ गए बॉक्स में, वन हंड्रेड फिफ्टी स्वीट्स। तो इस तरह से इसको हम picture Model बोलेंगे, क्योंकि यहाँ पर हम एक पिक्चर के फॉर्म में अपनी word problems की स्टेटमेंट को रिप्रेजेंट करना है। तो आप कोई भी स्टेटमेंट को इस तरह से रिप्रेजेंट करके सॉल्व कर सकते हो और इससे कभी भी आपके आंसर में कोई कंफ्यूजन नहीं होगी। Thank you.